नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इस वीडियो में। आज हम आपको क्लास टेंथ के साइंस का वीवीआई subjective question कराएंगे जो 2022 के एग्जाम में ज़रूर से ज़रूर पूछा जाएगा। और यह अगले साल के एग्ज़ाम अगर आप 2020, 19, 18 या उससे आगे का भी ले लेते हैं तो उसमें भी आप अगर मिलाइएगा तो आपको इसमें से क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा। आज हम आपको टॉप फाइव क्वेश्चन कराएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब के बटन के लाल को कर दीजिए काला, क्योंकि आज हम साइंस का खोलने वाले हैं ताला। तो चलिए वीडियो पर आप अंत तक बने रहे, हम वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, अवतल दर्पण को अभिसारी दर्पण क्यों कहा जाता है? यह क्वेश्चन वीवीआई है, इसे आपको याद रखना है। तो इसका उत्तर होगा, अवतल दर्पण को अभिसारी दर्पण इसीलिए कहा जाता है क्योंकि जब इस पर समांतर प्रकाश की किरण पड़ती है तो वह सभी किरण को एक बिंदु पर जमा कर लेता है, अतः इसी गुण के कारण अवतल दर्पण को अभिसारी दर्पण कहा जाता है। मान लीजिए इसका डायग्राम आपको बनाना पड़ जाएगा। अगर आप डायग्राम बनाते हैं तो एग्जामिनर आपको नंबर देने देंगे अच्छे। मान लीजिए ये अवतल दर्पण है, इस पर से एक समांतर प्रकाश की किरण आती है और वह टकराकर फोकस से गुजर जाती है, और नीचे से एक किरण आती है वह भी दर्पण से टकराकर फोकस से गुजर जाती है, वह एक बिंदु पर गुजर, गुजर एक बिंदु पर जमा हो रही है। इसी गुण के कारण अवतल दर्पण को अभिसारी दर्पण कहा जाता है। अगला प्रश्न है, आवर्धन से आप क्या समझते हैं? ये भी वीवीआई क्वेश्चन है, इसे भी आप याद कर लीजिए। प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु के ऊंचाई के अनुपात को आवर्धन कहा जाता है, अर्थात आवर्धन बराबर प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई, ये हो जाता है। अगला प्रश्न है जो इससे भी वीवीआई है, है। तीसरा प्रश्न है, अवतल दर्पण का उपयोग हजामती दर्पण के रूप में क्यों किया जाता है? यह तो हर साल पूछा ही जाता है, कोई अनोखा साल ही होगा जिस साल में यह नहीं पूछा गया होगा। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करते जाए। अवतल दर्पण का उपयोग हजामती दर्पण में इसीलिए किया जाता है क्योंकि जब अवतल दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच व्यक्ति के चेहरे को रखा जाता है तो वस्तु से बड़ा आभासी और सीधा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, जिससे व्यक्ति के छोटे-छोटे बाल उसके सामने बड़ा दिखाई देता है और जिससे हजाम को हजामत करने में सुविधा होती है। मतलब ये कह रहा है अगर आप जो सैलून में जाते हैं बाल छटाने, उसमें अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, लेकिन क्यों किया जाता है यहाँ पूछ रहा है। तो अवतल दर्पण का उपयोग हजामती दर्पण में इसीलिए करते हैं क्योंकि अवतल दर्पण के हम ध्रुव और फोकस के बीच अगर किसी भी वस्तु के रखेंगे तो वह बड़ा दिखाई देता है, आभासी दिखाई देता है और प्रतिबिंब बड़ा दिखाई देता है। तो आपको उस तरह से लिख देना है। अगला प्रश्न है, प्रकाश का परावर्तन क्या है, यह कितने, इसके कितने नियम हैं लिखे। ये क्वेश्चन तो, ये क्वेश्चन तो जरूर आएगा दोस्तों, क्योंकि यह क्वेश्चन हमारे समय में भी आया था और हम इसे बनाए थे। जब प्रकाश की किरण किसी परावर्तक सतह पर पड़ता है तो वह उसी दिशा में लौट जाता है। इसी लौटने या मुड़ने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। मान लीजिए एक परावर्तक सतह है, इस पर कोई प्रकाश की किरण पड़ती है और वह इसी दिशा में लौट जाती है, इसी दिशा में लौट जाती है तो हम कहते हैं कि प्रकाश की किरण किसी परावर्तक सतह पर पड़ी और वह अपनी दिशा में लौट गई, तो उसे प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। इसके दो नियम निम्नलिखित हैं जो मैं आपको डायग्राम के माध्यम से समझा सकते हैं कि आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच डाला गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होता है और आपतन कोण आई और परावर्तन कोण आर का मान बराबर होता है, जिसे हम इस तरह से लिख सकते हैं। प्रकाश परावर्तन के दो नियम हैं। पहला, आपतन कोण परावर्त परावर्तन कोण के बराबर होता है, अर्थात कोण आई बराबर कोण आर, आपको अगले डायग्राम में हम बताए थे। आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, यह आखिरी प्रश्न है और यह सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आप इस क्वेश्चन को बड़े ही अच्छे तरीके से सॉल्व कीजिएगा। अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में क्या अंतर है, यह क्वेश्चन 2019 के एग्जाम में पूछा गया था। अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में निम्नलिखित अंतर है। आपको बताना है कि उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण में निम्नलिखित अंतर है। आपको इसे दो भागों में बांट देना है, एक तरफ अवतल दर्पण, दूसरी तरफ उत्तल दर्पण। अवतल दर्पण में लिखना है इसका परावर्तक सतह धंसा होता है और उत्तल दर्पण में लिखना है इसका परावर्तक सतह उभरा हुआ होता है। इसे अभिसारी दर्पण कहा जाता है। दूसरा पॉइंट में इसे उत्तल दर्पण में लिखना है इसे अपसारी दर्पण कहा जाता है। तीसरा पॉइंट, यह वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है और यह काल्पनिक प्रतिबिंब बनाता है। चौथा है, इसके द्वारा बना प्रतिबिंब उल्टा होता है और इसके द्वारा बना प्रतिबिंब उत्तल दर्पण के द्वारा सीधा होता है। अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब छोटा, बड़ा और बराबर, ये तीनों हो सकता है, लेकिन उत्तल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब सिर्फ छोटा होता है, हमेशा छोटा होगा, चाहे उसे फोकस पर रखे, ध्रुव पर रखे, वक्रता केंद्र और फोकस के बीच रखे, कहीं भी रखेगा तो वह हमेशा छोटा ही बनेगा। अगले वीडियो में हम इसका पार्ट टू लेकर आएंगे। यह नियंत्रण वीडियो आपको मिलता रहेगा। इसी, इसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन दबाना होगा, उसे ऑल पर कर दीजिएगा।
और इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है आपके भविष्य को उज्जवल करने के लिए है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।